स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल EXAMSABHA में। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर जो कि फ़िलहाल तो नवंबर मंथ का है, लेकिन ये आपके आने वाले एग्जामिनेशंस में आपके कॉन्सेप्ट को स्ट्रेंथन करने में मदद करेगा, क्योंकि ये सारे टर्म्स जो होते हैं इन्हीं से क्वेश्चंस कहीं ना कहीं बनते हैं। जैसे कि मैं रिजर्व bank ऑफ इंडिया में कुछ नए गाइडलाइंस आए हैं उसको मैं बताता हूँ। So the Reserve Bank of India has constituted an internal working group. अभी हाल ही में रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने एक इंटरनल वर्किंग ग्रुप बनाया है जो इस बात पर रिव्यू करेगा कि कैसे एक्सटेंड किया जा सकता है ओनरशिप गाइडलाइन को। कहने का मतलब है कि किस पर्टिकुलर संस्था को हम बैंकिंग सेक्टर का दर्जा देंगे तो उसकी गाइडलाइन किस तरह से तैयार किया जाए, तो उसको नई गाइडलाइन देने की बात की जा रही है। उसमें काफ़ी चीज़ें हैं, शॉर्टकट में टू द पॉइंट में बताने की कोशिश करूँगा जिससे कि आप इस पर्टिकुलर, अ, कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी रहे आपके। जैसे कि उसमें कहा गया है कि corporate the structure for the private sector bank in India, कैसे प्राइवेट सेक्टर bank को कॉर्पोरेट किया जा सकता है या फिर उसको लाइसेंस दिया जा सकता है प्राइवेट सेक्टर्स को, क्योंकि हाल ही में ऐसा देखने को मिला है कि कई प्राइवेट सेक्टर bank जो हैं वो फ्रॉड कर जा रहे हैं या फिर वो बैंकिंग सेक्टर में सर्वाइव नहीं कर पा रहे हैं, तो उनको कैसे गाइडलाइन दिया जाए ताकि वो लॉन्ग टर्म के लिए एक स्टेबल गाइडलाइन तैयार हो जिससे कि वो उस पर चल सके। So it was headed by the Prasanna Kumar Mohanty, the director of central board of RBI, मतलब इनके द्वारा किया गया है। फिलहाल आरबीआई के जो आपके डायरेक्टर होते हैं या फिर उसके जो चीफ होते हैं तो वो बदलते रहते हैं, उतना आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। फिलहाल review of eligibility criteria for the individual entities to apply for the banking licence. कहने का मतलब है अगर मान लीजिए कोई भी इंडिविजुअल व्यक्ति जाता है, वो कहता है मुझे बैंकिंग लाइसेंस चाहिए, तो उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए उस पर रिव्यू होगा। एग्जामिन किया जाएगा of preferred corporate structure for bank and harmonisation of norms, और इसको एक बार ऑर्गेनाइज किया जाएगा या फिर कह सकते हैं कि एग्जामिन किया जाएगा कि किसी भी कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर bank का कैसा होना चाहिए ताकि उसको bank का स्वरूप दिया जा सके, ठीक है, उसकी गाइडलाइन तैयार की जाएगी। Review of norms for the long term share holders in the bank by the promoters and other share holders. अब इसमें भी एक बात की रिव्यू होगी कि जो लॉन्ग टर्म शेयर होल्डर्स होते हैं, जैसे कि मान लीजिए bank में किसी ने अपना, अ, जीवन बीमा टाइप का कराया, जैसे कि एल आई सी वगैरह है, वो क्या करती है, जीवन बीमा करती है। तो इसी तरीके से बैंकिंग सेक्टर में जैसे कुछ लोग अपना पैसा डबल होने के लिए कुछ योजनाओं में लगाते हैं, तो उसकी क्या कंडीशन होगी लॉन्ग टर्म के लिए, शेयर होल्डर्स के लिए भी, उसके साथ साथ प्रमोटर्स के लिए भी, तो उसको भी यहाँ पे रिव्यू किया जाएगा। इसके साथ साथ कुछ अन्य चीज़ें हैं, जैसे कि आप पेमेंट bank का नाम सुने होंगे, जैसे ये भीम यूपीआई वगैरह के थ्रू जो होता है वो पेमेंट bank ही तो होता है। तो पेमेंट bank वगैरह ये जो होते हैं तो उनको जैसे एनबीएफसी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है, तो क्या इनको भी bank का दर्जा दिया जा सकता है? तो उसकी भी कुछ सेट ऑफ गाइडलाइन तैयार की गई है। जैसे कि अगर मान लीजिए किसी भी एनबीएफसी का अगर बात किया जाए कि असेट जो है, मतलब उसकी कुल जो असेट होती है, संपत्ति टाइप की चीज़ कह सकते हैं, एग्जैक्टली संपत्ति तो नहीं कहेंगे, सो पचास हज़ार करोड़ से ऊपर है तो उसको एक और इंक्लूड किया जा सकता है किसमें, बैंकिंग सेक्टर में। लेकिन उसके लिए कुछ और शर्तें हैं, जैसे कि उसने अपना दस साल कंप्लीट कर लिया हो और उसके बाद अप्रूवल मिलेगा तभी हो सकता है, ठीक है। ये तो हो गया आपका कि बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड एक, एक आपका न्यूज हो गया, एक समाचार हो गया। सेकंड जो आपका न्यूज अभी हाल ही में देखने को मिल रही है वो ये है कि जो मेघालय कह लीजिए या फिर कह लीजिए कि हमारे भारत में पूर्वी क्षेत्र में जितने भी चार प्रमुख राज्य हैं उनका मिल करके एक आपका समूह है, जिसमें कि वो क्या करते हैं कि किसी भी भारत के दूसरे जगह से आए हुए व्यक्ति, चाहे वो आपका टूर, टूरिस्ट हो चाहे जो हो, तो उसको आने के लिए एक परमिट कार्ड मिलता है, उसको बोलते हैं आईएलपी। तो वो जो आईएलपी है उसमें कुछ नए सुधार की मांग इस समय चल रही है। So seven Meghalaya based organisations have renewed their movement for implementation of British era inner line permit for entry into the state and the scrapping of the Citizen Amendment Act. कहने का मतलब है वो नहीं चाहता कि जो आपका सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट के तहत जो व्यक्ति यहाँ मतलब कि उन क्षेत्रों का निवासी नहीं है तो उसको वहाँ पे रहने की परमिट मिले, मतलब बिना परमिट के वो नहीं आ सकता, मतलब उन राज्यों में या फिर उन राज्यों में नहीं रह सकता जब तक कि उसको स्थानीय गवर्नमेंट के द्वारा परमिट न मिले। वो राज्य सरकार हो सकती है या फिर कोई स्थानीय निकाय हो सकती है। तो यही बात की गई है कुछ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, मेघालय के कुछ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसकी डिमांड बढ़ रही है। और ये जो आपका आईएलपी है, जिसकी बात हम इनर लाइन परमिट की बात कर रहे हैं, ये आज से नहीं है, ये अंग्रेजों के ज़माने से है। सो आईएलपी के बारे में समझते हैं कि what is an ILP. ILP है क्या? It is a document required by the non native to visit और stay in a state that is protected under the ILP system. अगर आईएलपी के तहत जो राज्य प्रोटेक्ट किए जाते हैं तो उसमें अगर कोई बाहरी व्यक्ति आता है जिसके पास आईएलपी कार्ड नहीं है या फिर वो वहाँ का निवासी नहीं है, तो उसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी जिससे कि वो वहाँ पे प्रवेश कर सकता है। बिना डॉक्यूमेंट के उसको प्रवेश नहीं मिलेगा। अगर प्रेजेंट टाइम में बात किया जाए तो नॉर्थ ईस्ट के कुछ प्रदेश जैसे कि अरुणाचल प्रदेश हो गया, मिजोरम हो गया, मणिपुर हो गया, मेघालय हो गया, ये चार ऐसे प्रदेश हैं जो कि आईएलपी सिस्टम को लागू करते हैं। So an ILP is only valid for the domestic tourism tourist. अब बात किया जाए कि आईएलपी किसके लिए लागू किया जाता है, तो आईएलपी विदेश से आए हुए टूरिस्ट के लिए लागू नहीं है, क्योंकि वो जानते हैं कि ये विदेश से टूरिस्ट हैं, वो घूम के चले जाएंगे। लेकिन उनको ज़्यादा टेंशन किससे है कि अन्य राज्यों से आए हुए व्यक्तियों से। ये आपका केवल डोमेस्टिक टूरिज्म वाले लोगों के लिए ही यहाँ पे मान्य है आईएलपी, फॉरेन टूरिस्ट के लिए ऐसा नहीं है। अब समझते हैं कि अलग अलग जो चारों प्रदेश हैं उनका क्या मानना है, अभी हाल ही की स्थिति क्या है, आगे जो होगा तो होगा। जैसे कि मणिपुर कहता है कि no permit is required but have to register themselves. कहने का मतलब मणिपुर जो है फॉरेन टूरिस्ट के लिए कहता है कि कोई परमिट की आवश्यकता नहीं है, लेकिन उनको रजिस्टर करना पड़ेगा कि हाँ हम आ चुके हैं इस प्रदेश में।
मिजोरम कहता है कि no permit is required but need to register, same वही बात है। नागालैंड भी कहता है कि no permit is required however they need to register, same बात है। अरुणाचल प्रदेश कहता है कि tourist need a protected area permit. अब कहता है कि टूरिस्ट जो होते हैं उनको पी ए पी परमिट चाहिए, तभी जाकर के अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश कर सकते हैं। तो ये कुल मिलाकर के आपका कुछ चीज़ें हो गई। और restricted area permit for the ministry of home affairs government of India, यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश कुछ अन्य बातें कहता है। तो उम्मीद करते हैं ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी। अब हाल ही में बुकर प्राइज़ मिला है 2020 का, तो उसके बारे में भी समझ लेते हैं। So Scottish author Douglas Stuart जो है उनको अवार्ड किया गया 2020 के बुकर प्राइज़ से for his acclaimed debut novel Sage's Bane. उसके लिए उनको यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। उनका एक नॉवेल है जिसका नाम है सगीज बेन, और ये इसके द्वारा 2020 का बुकर प्राइज़ मिला है, ठीक है। और set in his home city Glasgow, और यहाँ पे ग्लासगो में दिया जाएगा उनको। सो, अगर बात किया जाए कि बुकर प्राइज़ किसको दिया जाता है, so the Booker Prize is the leading literacy award in English speaking world. English speaking के जो भी आपके क्षेत्र हैं वहाँ पे अगर कोई भी काम करता है, वहाँ पे कोई बुक लिखता है इंग्लिश में, तो उसको इंडिविजुअल को बुकर प्राइज़ दिया जाता है। So prize is awarded annually for a single book, किसी एक बुक के लिए दिया जाता है, किसी ग्रुप को नहीं मिलता है। Translated into English and published in the UK और आयरलैंड। अगर दो जगह पे यूके या आयरलैंड में अगर वो पब्लिश हुई है और अंग्रेजी में ट्रांसलेटेड की गई है तो उसको यहाँ पे दिया जा सकता है। अगर मैं बात करूँ कि अब यहाँ पे कुछ अन्य चीज़ों की चुनाव चिन्ह कैसे दिए जाते हैं, यहाँ पे मैंने इसको हैंड रिटन तरीके से आपको बताने की कोशिश की है कि चुनाव चिन्ह कैसे दिए जाते हैं। तो इसका देखो इलेक्शन कमीशन की कुछ गाइडलाइन है, उसमें क्या करता है कि अगर आप मान लीजिए आपकी कोई पार्टी है या फिर आप जाते हैं चिन्ह मतलब कि कोई भी चुनाव लड़ने के लिए, ज़्यादातर स्थानीय निकाय में ऐसा होता है, तो कोई चुनाव अगर लड़ने के लिए आप जाते हैं तो वहाँ जाने के बाद आपको तीन सिंबल का ऑप्शन दिया जाता है, मतलब तीन चिन्ह आपको दिए जाते हैं, उसमें से आपको कोई एक चुनना होता है, ठीक है, जो भी फ्री हो उस समय तक। अगर मान लीजिए जैसे कि बड़ी पार्टी है, बीजेपी हो गई, कांग्रेस हो गई, ठीक है, तो ये नेशनल लेवल की पार्टी हैं। इसी के साथ साथ कुछ स्टेट लेवल की पार्टीज़ हैं, जैसे कि बसपा जो है उसका एलिफेंट हाथी जो है, इसी तरीके से समाजवादी पार्टी का जो साइकिल है वो आपका उत्तर प्रदेश का अगर चुनाव होगा तो उसमें समाजवादी पार्टी को साइकिल मिलेगा। क्यों? क्योंकि वो पहले से रजिस्टर है। अगर कोई दू, दू, दूसरा व्यक्ति साइकिल लेने के लिए जाता है तो उसको नहीं मिल पाएगी, ठीक है, क्योंकि फ्री होना चाहिए ना। अगर वो पहले से रजिस्टर है तो उसको मान्यता दी जाती है कि हाँ ये कोई दूसरा व्यक्ति नहीं ले सकता। लेकिन क्योंकि ये स्थानीय पार्टी है, अब यही सपा अगर जा करके मध्य प्रदेश में क्लेम करे कि नहीं नहीं हमको फिर से साइकिल चाहिए, तो वो संभव नहीं है। हो सकता है कि वहाँ साइकिल कोई पहले से यूज करता हो। ऐसा कई जगह देखने को मिला, जैसे कि बसपा का हाथी जो है वो कई अन्य जगहों पर यूज होता है। तो ये नेशनल पार्टी जो है वो केवल क्लेम कर सकती है पूरे वर्ल्ड, पूरे इंडिया में कि हाँ ये हमारी, जैसे जैसे भाजपा है उसको कमल का फूल है, तो कमल का फूल अगर कहीं भी जाएगा उसको मिल सकता है। कांग्रेस से उसको हाथ जो है पंजा है उसको मिल जाएगा। लेकिन अगर कोई स्थानीय पार्टी सपा जा करके तमिलनाडु में कहे कि मुझे साइकिल चाहिए, तो ऐसा जरूरी नहीं है कि उसको मिल ही जाएगा। फिलहाल आगे बढ़ते हैं।
अब इसमें एक नई चीज़ है कि इसमें है कि फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व की पॉलिसी दी जाती है कि मतलब पहले आओ पहले पाओ। मान लीजिए जो पहला आगे वाला व्यक्ति गया, वो चुनाव लड़ रहा है, उसको जो चाहिए उसको अपने मन का मिल जाएगा, लेकिन बाद वाला जाएगा तो उसको हो सकता है ना मिले। तो ये होता है इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइन जिसके तहत चुनाव चिन्ह दिए जाते हैं। इसमें कुछ अन्य चीज़ें हैं कि इलेक्शन कमीशन इसको कैसे आपका ट्रीट करता है। सो इलेक्शन के जो सिंबल होते हैं वो आपका रिजर्वेशन एंड अलॉटमेंट के ऑर्डर 1968 के तहत दिए जाते हैं। Election symbols reservation and allotment order 1968 के तहत दिए जाते हैं। इसमें पैरा 15 में एक बात कही गई है कि जानी मानी पार्टी के जो चुनाव चिन्ह होते हैं, चाहे वो नेशनल लेवल की पार्टी चाहे राज्य लेवल की पार्टी हो, मतलब स्थानीय पार्टी हो, तो उनका जो चुनाव चिन्ह अगर पहले से है तो वो रिजर्व कैटेगरी में आता है। जो इलेक्शन कमीशन सिंबल बताती है तो उसको दो कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, एक होता है रिजर्व कैटेगरी, दूसरा होता है फ्री कैटेगरी। तो जो आपका रिजर्व कैटेगरी है उसमें आठ राष्ट्रीय पार्टियाँ हैं और चौंसठ राज्य के सिंबल हैं, वो इंक्लूड होते हैं। इसके साथ साथ बाकी सारी चीज़ें फ्री होती हैं। अब एक चीज़ और समझते हैं कि पंद्रह अगस्त को जो प्रधानमंत्री 2019 में जब प्रधानमंत्री के द्वारा आयुष्मान भारत का शुभारंभ किया गया था, फिर मतलब उस योजना का प्रारंभ किया गया था, लेकिन उसका जो गाइडलाइन है या फिर वो ज़मीन पर कैसे काम करेगी वो सारी चीज़ें नहीं तय थी। तो अभी धीरे धीरे करके वो चीज़ें सामने आ रही हैं। तो हाल ही में नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन जो है उसका प्रारूप हमें देखने को मिल रहा है। So national digital health mission जो है उसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेते हैं। ये हमारे भारत देश के जो नागरिक हैं उनके लिए अफोर्डेबल मेडिकल हेल्थ कैसे उपलब्ध कराया जाए, मतलब कि हर व्यक्ति तक स्वास्थ्य सुविधा पहुँचे ना और कम पैसे में पहुँच जाए, अफोर्डेबल हो, तो इस सभी को ध्यान में रखते हुए नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन प्रारंभ किया गया है। अब डिजिटल हेल्थ मिशन में कई बातें हैं, जैसे कि उनका एक यूनिक कार्ड बनेगा जिसके द्वारा वो ले जा करके और जो डॉक्टर आपका सिफारिश देगा, जो डॉक्टर वहाँ पे करेगा, तो उसको वो क्या करेगा, ऑनलाइन डिजिटल पोर्टल पे चढ़ाएगा, जिससे किसी व्यक्ति को कौन सी दवा दी गई थी इस बात की जानकारी उस पोर्टल पर उपलब्ध होगी, ताकि मतलब पिछले रिकॉर्ड के हिसाब से कोई भी अगला डॉक्टर उसको आसानी से उसका क्या करे, ट्रीटमेंट कर सके। इसमें क्या है कि सरकारी bank और प्राइवेट bank, सॉरी bank नहीं, सरकारी डॉक्टर जो हैं उस संस्थाओं में भी और प्राइवेट जो हॉस्पिटल हैं उनके डॉक्टर भी, इन दोनों के लिए सेम कार्ड यूज कर सकते हैं। ठीक है, मतलब कि हर नागरिक का कार्ड होगा, उसको ले करके वो आपका हेल्थ चेकअप कर सकते हैं। सो, इसमें क्या क्या नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन में क्या क्या फीचर्स हैं उसको समझते हैं। हर नागरिक का एक हेल्थ आईडी बनेगी, मतलब जैसे कि आधार कार्ड होता है ना, उसी तरीके से हेल्थ आईडी बनेगी, उसमें पूरी इन्फॉर्मेशन होगी कि आपका स्वास्थ्य कितना ठीक है, आपकी हीमोग्लोबिन की मात्रा क्या है, उसके साथ साथ ब्लड ग्रुप क्या है, तो वो सारी बातें बता रहेंगे। आपको कौन सी बीमारी इस समय है या फिर आपकी कौन सा परमानेंट बीमारी है, सारी बातें। सो प्रधानमंत्री जन आरो जन आरोग्य योजना, जिसको आयुष्मान भारत के नाम से भी जानते हैं, उसके तहत ही इस योजना को रिकमेंड किया गया है, उसको मतलब कि उसके तहत ही रखा गया है।
इसमें क्या होगा कि छः अलग अलग ब्लॉक बनाए गए हैं, छः अलग अलग डिवीजन बनाया गया है। इसमें डिवीज़न में क्या किया गया है कि पहला डिवीज़न जो है उसमें एक डिजिटल आईडी बनाई जाएगी, मैंने हेल्थ आईडी बताई आपको। दूसरा आपका डिजी डॉक्टर होगा, ठीक है, डिजिटल डॉक्टर भी यहाँ पे होगा। तीसरा आपका है कि हॉस्पिटल फैसिलिटी रजिस्ट्री होगी। चौथा आपका पर्सनल हेल्थ रिकॉर्ड होगा। पांचवा ई फार्मेसी होगी। और लास्ट में आपका टेली मेडिसिन, मतलब अगर मान लीजिए दूर दराज के क्षेत्र में कोई व्यक्ति डॉक्टर तक पहुंच नहीं सकता है तो वो फ़ोन से ही अपनी परेशानी बता दे सकता है और डॉक्टर उसको वहाँ फ़ोन से ही क्या करता है कि उसमें रिकमेंडेशन दे सकता है, अपनी जो भी दवाइयाँ हैं उसको रिकमेंड कर सकता है, ठीक है। अब लास्ट में एक छोटा सा चीज़ है कि चपेयर वायरस जो है आपका यहाँ पे हाल ही में देखने को मिल रहा है और ये भी आपका डेडली वायरस है, जैसे कोविड नाइन्टीन है, इतना मतलब बड़े लेवल पे तो नहीं है, लेकिन अभी आपका एक दो केस मिले हैं तो वो भी एक चिंता का विषय है। तो डब्ल्यू एच ओ ने इस पर कंसर्न जाहिर की है। तो बोलिविया में ये आपका एक डेडली वायरस को देखा गया है, मतलब एक व्यक्ति के अंदर देखा गया, खोजा नहीं गया, देखा गया है। ये आपका अरीना वायरस फैमिली का है, मतलब कि आप जानते हो कि वायरस की एक फैमिली होती है, मतलब कि एक ग्रुप होता है जिसके सेट, सेट ऑफ ग्रुप के तहत किसी भी वायरस को डिफाइन करते हैं। तो अरीना वायरस फैमिली आपके एग्जामिनेशन पूछ सकता है। और जो ये रैट होते हैं ना, चूहे होते हैं, उनसे ये स्प्रेड होता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज के जो आपका नवंबर की जो आपका सेकंड पार्ट का जो करंट अफेयर का अपडेट था उसको हमने यहाँ पे कंप्लीट करने की कोशिश की है। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।